एबरिवन कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छी होंगे आप सभी का स्वागत है जारेणा उनलाइन क्लासेज में आज हमारे पास है क्लास वन की सामजिग्यान की वरक सीट जिसको सस्टी भी बोलते हैं ठीक है सोसल स्टडीज चलिए देख लेते है सबता है हमारा थर्टीन यानि की तेरा चलिए और उब्बे से हमारा क्या है किसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं पानी के बारे में हैं पानी के उप्योग पानी का कहा का उप्योग होता है और कहा का हमारे लिए पानी साहक है ठीक है चलिए अब देखते हैं नीचे कोश में लिखिए जिन चित्रों में पानी का उप्योग हुआ है क्या पूछा भई जिन चित्रों में पानी का उप्योग हुआ है क्या बात पूछी जिन चित्रों में पानी का उप्योग हुआ है उनका यहां पे अपनी कॉपी में लिखना है क्या टीवी देखने में पानी का उप को उपयोग हुआ है बिल्कुल नहीं क्या पोच्छा लगाने में पानी को उपयोग हुआ है जी हां क्या खाना बनाने में पानी को उपयोग हुआ है जी हुआ है क्या टेवल टेनिस में खेलने में हुआ है नहीं हुआ तो किस-किस चीज में हुआ है नमबर 2 और नमबर 3 इन दोनों में पानी का उपयोग हुआ है अपने दैनिक जीवन में पानी के 5 उपयोग बताईए पानी का कहा कहा यूज करते हैं आपको ये बताना है ठीक है, तो सबसे पहले लिखेंगे हम इसनान करने में सब नहाने में पानी का उपयोग करते हैं चलिए, और क्या लिखेंगे भई, दूसरा होता है खाना पकाने में खाना पकाने में आप आपकी मम्मी खाना पकाने के लिए पानी का यूज करती होंगी ना जैसे आटा लगाने के लिए सबजी में डब बनाने के लिए ठीक है सफाई में सद्धे को पोचा लग रहा था ना उपर तो उसके लिए भी सफाई में भी पानी की जरुवत पड़ रही थी ठीक है चोथा है कपड़े धोने में कपड़े धोने में पांच वाहे बरतंद होने में, बिना पानीके ये सब चीजे संभव नहीं है, ठीक है, पांच उप्योग आपने जो डैनिक जीवन में हमारे उप्योग होते हैं पानीके, वो सब यहां पे बता दिये हैं, नीचे के चित्र को अपनी कौपी में बना कर रंग भर ये, ठीक है, इस तरीके की मचली आपको बनानी है, और फिर उसमें रंग भर देना है, चलिए देखते हैं, कोसिस करते हैं हम भी, क्या हम इसको कर पाएंगे, चलिए देखते हैं, इस तरीके से, ये पानी इधर बना दिया हमने, ठीक है, अब मचली के पंक बना देते हैं, कैसी मचली बन रहा है परपल कलर की इसके यह बना देते हैं चलो यह तो बहुत गहरा है थोड़ा हलका करते हैं कि आपके बाद जो भी कलर हो उससे आप मचली बना सकते हैं मचली तो सभी कलर की होती है ठीक है इस तरीके से उसके जो उपर पैट वाला हिस्सा है उसको बना देंगे आपसे जैसी बने आप वैसी बनाए अपने भाई बेन की मदत नहीं लेनी है ठीक है यह आपको खुश से बनाना अच्छा है कैसी भी बने कोई दिक्कट नहीं है देखो मेरी मचली भी ज़्यादा सुन्दर नहीं है ठीक है चलो और कैसे बनाते हैं इसके पंक इसके पंक है हमाई यह पीले कलर के बना देते है ठीक है इसका मुझ कैसा बनाते है लाल कलर का बना देते है और इसके पीछे का इसका कैसे बनाते है वही इसका इस तरीके का बना देते है देखो यह कुछ खास तो नहीं लग रही लेकिन हमने कोशिस की आपसे जैसे बन पड़े बैसी बनाने कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अभी आप बहुत छोटे हैं ठीक है तो परिशान होनी की जर्रत नहीं है जैसे आपसे बने वैसे बना देना है चलिए next question आता है हमारा जीवन कोस्ल, मान चित्र का प्रियोग याने की नकसे का प्रियोग, मैप का प्रियोग कैसे करें माता-पिता की यहाँ पर question है ऑद आपके साहिता से कमरे में रखे सामान को नकसे के रूप में दिखाने का प्रियास करें जैसे पलंग, टीवी, सोफा, अल्मीरा, आदी चली, अब मैं आपके लिए बहुत अच्छा सा एक रूम का देखो, रूम में कौन सी चीज कहां पे है ये हम कोशिस करेंगे बताने की चली, अब देखते हैं सबसे पहले क्या है पलंग, पलंग कहां होता है भई इधर हमारा ये वाला बेड रूम होता है ये रूम है हमारा पलंग कहां होगा इसमें यहां पर पलंग होगा, इस तरीके से पलंग होगा ठीक है, और फिर क्या है भई, टीवी टीवी कहां रखा होता है भई, बीच कमरे में यह हमारा चोटा सा टीवी रखा हुआ है मैं इसमें लिखके भी दे रहा हूँ आपको ताकि और अच्छे समझ में आ जाए यह आपका बैड या पलंग जो भी आप कहें सोफा कहां लगा होगा भी लंबा सा लगा होगा इधर टीवी सोफे पे बैठके टीवी देखते हैं आप लोग चलो इसको इस तरीके से मनाने की कोशिस भी मैं करता हूँ ताकि और अच्छे से आपको समझ में आ जाए सोफा यह लगा हुआ है आपका और यहाँ पे आप बैठके टीवी देखते हैं सोफे पे ठीक है और क्या है बही अलमारी कहां रखी रहती है घर के इस वाले कोने में तो अलमारी रखी रहती है बही ऐसी लंबी अलमारी होती है ना इस तरीके का उस पे गेट होता है ठीक है यह लिग दिया हमने सोफा यह टीवी था यह अल्मारी यह हमारा पलंग ठीक है हो गई यह चीजे और भी आप बहुत सारी चीजे इस तरीके से बता सकते हैं आपके घर में और क्या क्या है मुझे यहां भी बता सकते हैं कि हाँ इधर की साइड जो है अमारे टॉयलेट्स बने हुए है ठीक है ये भी आप मुझे पता सकते हैं या नकसे में आप बना सकते हैं ठीक है इधर आपके जो बाथरूम है बाथरूम है टॉयलेट है वो इधर और इधर आपका जो पूजा करने का है भगवान को इधर यहां पे वो भी बना सकते हैं इस इस तरीके से आप एक रूम में बना सकते हैं, हो सकता है, आप मैंने बनाया है, वो अलग हो, आपके घर में चीजे अलग हो, तो भी आप इस तरीके से बना सकते हैं, हमारे सभी सपने सच हो सकते हैं, क्या है बात भी, हमारे क्या है, हमारे सभी सपने सच हो सकते हैं, अगर हमे पुछ बनना है तो वो भी आप कर सकते हैं लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको सहास रखना पड़ेगा हिम्मत रखनी पड़ेगी ठीक है और क्या है आगे देखते हैं खेल कौन सा खेलना है ताली थप ताली थप बच्चों एक कैसा खेल है यह एक से लेकर 20 तक किंती बोलनी है 5 और 15 पर ताली और 10 और 20 पर थपा करना है ठीक है यह खेल आपको खेलना है खाना क्या है भई आपको खाना क्या है दलिया क्या खाना है दलिया लसी यह आपको खानी है चलिए और क्या करना है और क्या करना है एक प्रात्मिक उपचार पेटी का निर्मान कर उसमें आवसक दवाईयां भी रखनी है, ठीक है? क्या रखना है? आवसक दवाई आपको रखनी है, जैसे की बुखार की दवाई और उसके अलावा क्या है भई सर्दी जुकाम की सर्दी जुकाम की दवाई क्योंकि यह सब common common चीजे है ठीक है उसके अलावा क्या रख सकते हैं पेट दर्द ठीक है और उसके अलावा भई सबसे जरूरी जो चीजे है ठीक है डिटॉल डिटॉल ठीक है, डिटॉल र laughे और उसके अलाबा पट्टी र겠खे ठीक है, ये चीजे रख सकते हैं और जो दर्द के इस्प्रेय होते हैं, वो चीजे भी रख सकते हैं आप के पास आई यदी कुछ ऐसी पेटी है तो आप ये सब चीजें उसमें रख सकते हैं चली दैनिक दिन चरिया है क्या क्या है भई अपने माता पिदा का अबने अधन करें अपने दिन की सुरुआत करें अपने दातों को दिन में दो बार ब्रस करें प्रती दिन निस्नान करें खूब पानी पिए और संतुले ताहार लें अपने चेहरे को छूने से बचें अपने वीडियो को लाइक करना तो बिलकुल नहीं बूलें वीडियो कैसा लगा आप मुझे भी पता सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद